हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है मेरे दूसरे वीडियो में आज हम बनाने जा रहे हैं घटरा पुवा अब हमें चावल को भीगो के छोड़ देना है अब है घंटे भीगोने के बाद इसे पीस लेना है अब इसमें गूड ले लेना है गूड में दूद डाल के अच्छे से मिला ले कर दो है इसके बाद इसमें पीसे हुए चावल को डालना है उसके बाद अच्छे से मिला लेना है इसे अच्छे से मिलाने के बाद दबू या कटोरी में ले लेने के बाद कढ़ाई में डालना है अब हमारा घट्रा पुआ तयार है अच्छे से मिलाने के बाद अच्छे से मिला लेना है